नमस्कार, SM News में आप से भी का स्वागत है, मैं सहित्ता कुमार और आप देख रहे हैं SM News आज हमारे साथ है सांती सुरूप बोध जी, जो कि किसी नाम और परिश्य के मोताज नहीं है आज हम इसे पूछना चाहेंगे कि राम नाम सत्य हैं, तो फिर किसी भी सुपकारे में क्यों नहीं बोला जाता बड़ा अच्छा सवाल पूछा बेटे आपने, देखिए मुझे ये सवाल सुनके अपने बच्पन के दिन याद आगे जब हम द्याल सिंक कोलिज में बी एक च्छातर थे, वह एक हिंदी परिशत थी, उसका मैं जनरल सेक्रेटी था, हैड ओप्टी डिपार्टमेंट मिनिस्टर संत उसका अध्यक्ष होते थे, एक बार हमने अपने अन्वल फंक्शन में बुलाया हरी बंश राय बच्चन जी को, जो हम इताब बच्चन के प करती सम्मान की रूप में शर्धांजली अर्पित करते हैं, मैंने शर्धांजली अर्पित करते हैं, क्या बोला के सारे लड़कों ने हुटिंग शुडू कर दी, टीचर भी सारे कुछ असमंजर सुमें पढ़ गए, कुछ हंसने लगे, कुछ इदर विदर जाकने लगे, मै भी बड़ी सहज इस्तिती में आ गया, तो अमिता बच्चन की महानता देखिए, उनके पिता जी की हरीबन सराय बच्चन की वो उटकर आये, मंच पर और कहने लगे, कि भई आपके इस तरीके से शोर करने का मैं अभी पराय भली बाती जान गया हूं, आप श्रधांजली श शंकाएं हैं, उससे ये माहुल बना है, देखे, कुछ शब्द रूड होते हैं, रूड होते हैं, मतलब उसके अर्थ उसके साथ चिपक जाते हैं, उससे इतार इतार आप बोली नहीं सकते हैं, ऐसे ये श्रधांजली शब्द है, अरे भाहिया, श्रधा तो आदमी जो इसी एक शब्द है, राम नाम सत्य है, वो रूड हो गया, कि जब आप उसको किसी मुर्दे को लेकर के चलोगे, तो बोलोगे राम नाम सत्य है, वो कहते हैं, अगर वाके राम नाम सत्य है, तो आप किसी के जनम दिन पर बोल के देखो ना, किसी की शादी के मोके पर बोल कर देखो कि लोग आपका सिर रंग देंगे जूते मार मार के तो राम नाम सत्य है वो एक मुर्दे के साथ जाने के लिए टाइब्ड हो गया इससे ज़्यादा उसकी कोई और सच्चाई है नहीं कोई सत्यता है नहीं वेग्यानिकों ने इतिहासकारों ने राम के अस्तित्य को सुविकारा नहीं है और उसको नकारा है और जिस आधार पर उन्होंने नकारा है उसका उत्तर इनके पास किसी के नहीं है जब यह उत्तर नहीं दे पाते हैं किसी बात का तो मरने मारने पर उतर आते हैं और दूसरे को राश्वरोती और देशद्रोई कहने लगते हैं तो ये इनका असली मकसद है राम एक सच्चाई हो नहीं सकता राम तो हमारे अस्तित्व का दुश्मन था संबुक रिश्ची की जो कथा बालमी करामान में आई है संदरकाण में कोई भी उसको पढ़ सकता है उसमें वो संबुक का कसूर क्या था संबुक का कसूर ये था कि वो अपने समाज को संग्टित कर रहा था वो एक तरह की तपस्या थी क्योंकि ये लोग करने नहीं देते थे और उनके शड़्यंतरों को नाकाम करके अपने लोगों को पढ़ाने का काम करना ये कोई बुरी बात नहीं थी बस ब्रामन को ये बुरा लग गया ब्रामन ने जाकर के राम चंदरजी को भड़काया राम चंदरजी भड़काने में आ गए और आकर के हमारे शंबुक रिशी के पास जब वो आए हैं तो वो पेड़ पर सिर नीचे और टांग उपर करके लटके हुए तपस्या कर रहे थे यानि के जो विवस्था थी उसके उलट चल रहे थे उसका मतलब आप ये भी ले सकते हैं तो ऐसे शंबुक रिशी की भगवान राम ने अपने हाद से तल्वार मार कर उसकी गर्दन काड़ दी और गर्दन काड़ दी इतने नहीं हुआ देव तो इतने परसण हुए आकाश मेइस पुछ में वर्शा की उन्होंने यानि कि सारे देव ताह यानि कि सब बढ़ देव का मतलब ब्रामन होता है वो इतने परसन हुए तो राम चंद्र को हमारा कतल करने पर हमारे बाप का कतल करने पर वो आशिरवात दे रहे हैं तो वो राम कैसे सत्य हो सकता है या हमारे लिए कैसे श्रद्धा का आधार हो सकता है नहीं हो सकता इसलिए ये कहना है कि राम नाम सत्थ है चाहे मुर्दे के साथ कहो चाहे उससे अलग कहो हमें तो कोई फरक पड़ता नहीं हमारे लिए तो राम नाम जूट है और जूट ही रहेगा सद्धियों से हम देखते आए हैं आए हमएं तो समाप्त करने के लिए चल रहे है पर ये इसमें सफल होंगे नहीं हर जूट होता है हर जूट की एक संधिया होती है हर जूट का आवसान होता है इसका भी अवसान होगा और बहुत अच्छे तरीके से होगा देखते रहो बच्चो आने वाले समय में इनकी सारी कलई खुलने वाली है तो राम नाम सत्य नहीं होता राम नाम सत्य होता तो उसको कहने की जरूरत ना पड़ती सत्य तो अपने आप पर कट होता है कोई गुलाब कहता है कि मैं गुलाब हूँ मैं खुश्बु छोड़ता हूँ ना अपने आप खुश्बु नाक तक आती है कोई गोबर कहता है, कि मैं गोबर हूँ, मैं खराब हूँ, मुझे मैं इसे बदबु आती है, उसकी बदबु अपने आप हमारे नाक तक आती है, और हम कहा देते हैं, ये गिर्णित चीज है, इसलिए राम में अगर कोई जान होती, तो आज भी राम के विरोधी दुनिया में ना होते हैं, ये बात उनको समझनी चाहिए, अच्छी तरह समझनी चाहिए, और राम नाम सत्य जब होगा, जब राम के मानने वाले कल्यान कारी कारे करेंगे, जब तक राम का नाम कभी भी सत्य हो नहीं सकता, ये आज का सबसे बड़ा सत्य है, धन्यवाद बिटे, आपने मुझे इस योग्या समझा है कि मैं अपने कुछ विचार रखूँ, उसके लिए बहुत बहुत साथवाद, आप सुखी रहे हैं, धन्यवाद साथ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें, और घंजने बिल्कुल भी बाना भूरें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले